कैबिनेट मंत्री चैतन्य कुमार कश्यप ने इस बार भी वेतन भत्ता न लेने का ऐलान किया है। वहीं इससे पहले दो बार विधायक रहने के बावजूद कश्यप ने वेतन भत्तों का कोई लाभ नहीं लिया था। मध्य प्रदेश की रतलाम सीट से भारतीय जनता पार्टी के विधायक और मुख्यमंत्री डॉक्टर Mohan Yadav की कैबिनेट के मंत्री चैतन्य कश्यप की प्रदेश के सियासी गलियारों में इन दिनों बड़ी चर्चा है। चैतन्य वेतन और पेंशन का त्याग करने वाले प्रदेश के इकलौते विधायक और मंत्री हैं। अब इस बीच पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने इस मामले पर चैतन्य कश्यप और प्रदेश के अन्य विधायकों और मंत्रियों को सलाह दी है। उमा भारती ने अपने आधिकारिक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, हाल ही में मंत्री बने और रतलाम के एक संपन्न जैन व्यवसायी चैतन्य कश्यप ने अपनी संपत्ति दो सौ छियानवे करोड़ घोषित की है। अभी कुछ दिनों पहले मध्य प्रदेश के अखबारों में उनकी तारीफ लिखी गई थी कि वो अपना विधायकी का वेतन नहीं लेते, जो कि साल भर का करीब 12 लाख रुपए होता है। दो सौ छियानवे करोड़ वाला व्यक्ति अगर सरकार के 12 लाख छोड़ देता है तो इसमें कौन सी बड़ी बात है। वरुण गांधी ने भी वेतन छोड़ने की बात की थी। वहीं पूर्व सीएम ने आगे लिखा, चैतन्य कश्यप सरकार को वेतन वापस करने की जगह वो राशि अभावग्रस्त लड़कियों की शिक्षा पर खर्च करनी चाहिए। हमें ये याद रखना पड़ेगा कि सभी विधायक बड़े व्यवसायी नहीं होते और न वो राजनीति से अपना व्यवसाय बढ़ाते हैं। एक बार सांसद वरुण गांधी ने भी कहा था कि सांसदों को वेतन और पेंशन नहीं लेना चाहिए। वरुण गांधी ऐसा कर सकते हैं क्योंकि वो हजारों करोड़ों की पैतृक संपत्ति के मालिक हैं। अपना सर्वस्व त्याग कर राजनीति के माध्यम से जनसेवा करने वाले जनप्रतिनिधियों को हर तरह की सहूलियत सरकार से मिलनी चाहिए। उमा भारती ने ये भी दिया तर्क। उमा भारती ने कहा कि कुछ लोगों ने मेरी इन बातों का गलत मतलब निकाल लिया, तो मैं उन्हें कहना चाहती हूं कि लोकतंत्र में अमीर हो या गरीब, सबको सांसद या विधायक होने का अधिकार है। चैतन्य कश्यप और वरुण गांधी अपना वेतन नहीं लेते, ये ठीक बात है, लेकिन जिन जनप्रतिनिधियों का जीवन यापन और अतिथि सेवा इन्हीं सुविधाओं से होती है, वो खुद को छोटा अनुभव करेंगे, जबकि ऐसा नहीं है। सब बराबर हैं, जनता सबको वोट देती है। उमा भारती से मिलने पहुंचे चेतन कश्यप। वहीं इन ट्वीट्स के बाद मंत्री चेतन कश्यप उमा भारती से मिलने के लिए पहुंचे और उनका आशीर्वाद लिया। उमा भारती चैतन्य कश्यप के साथ तस्वीर साझा करते हुए फिर लिखती हैं, चैतन्य कश्यप अपने व्यवसाय से प्राप्त लाभ का बहुत बड़ा हिस्सा दान करते हैं, लेकिन फिर भी मैंने अपना सुझाव दोहराया कि वो अपने वेतन और भत्ते सरकार को वापस करने की जगह दान की राशि में शामिल कर लिया करें। उन्होंने इस पर कहा कि वो इस पर विचार करेंगे। सबसे अमीर मंत्री हैं चेतन कश्यप। जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री डॉक्टर Mohan Yadav समेत मंत्रिमंडल के सदस्यों की औसत संपत्ति 18 करोड़ चौवन लाख रुपए है। प्रदेश के 31 में से 30 मंत्री यानी कि संतानवे फीसदी मंत्री जो हैं वो करोड़पति हैं। मंत्रिमंडल में सबसे ज्यादा संपत्ति 296 करोड़ की संपत्ति चैतन्य कश्यप की है। सबसे कम संपत्ति नवासी लाख चौसठ हजार रुपए राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार गौतम टेटवाल की है।